दोस्तों एक बहुत बड़ी खबर देने जा रहा हूं। manish kashyap के दोस्त, झारखंड के निवासी, हजारीबाग के निवासी aman kumar जी की गिरफ्तारी पटना से हो गई है। जी हां दोस्तों, जो aman kumar जी manish kashyap के दोस्त थे, जो aman kumar जी जब manish kashyap तमिलनाडु के जेल में बंद थे तो aman kumar जी मिलने गए थे और आकर बिहार में बताया था मीडिया से कि क्या कुछ कैसे है manish kashyap वहां। उन्हीं मित्र, वही दोस्त aman kumar की पटना से गिरफ्तारी हो गई है। दरअसल पूरा मामला क्या है वो हम आपको इस वीडियो में बताने जा रहे हैं। आखिर क्यों अमन भाई का गिरफ्तारी हुआ है और अगला कदम क्या manish kashyap उठाने जा रहे हैं, गिरफ्तारी कब हुई है और aman kumar पटना से कैसे गिरफ्तार हो गए जब वो हजारीबाग के रहने वाले हैं। तो पूरा मामला हम आपको बताने जा रहे हैं इस वीडियो में। वीडियो पूरा जरूर देखिएगा। नमस्कार, मेरा नाम bittu singh है, आप इस वीडियो को the bittu singh पर देख रहे होंगे। चलिए शुरुआत करते हैं शुरू से। दरअसल आपको पता होगा कि जो अमन बाबा है, यानी कि aman kumar जी है, वो एक कट्टर हिंदूवादी है, यानी कि वो हमेशा जो है वो जय श्री राम जय श्री राम करते रहते हैं और उनको सनातन धर्म से बहुत ज्यादा प्रेम भी है।
ना पैसा लगता है ना खर्चा लगता है, राम राम बोलिए बड़ा अच्छा लगता है। जय श्री राम।
इसलिए रामनवमी को जो है वो एक बहुत ही उत्साह ढंग से, बहुत ही उत्साह से रामनवमी में जुलूस निकालते हैं। और यही जो है कहीं ना कहीं झारखंड के कुछ लोगों को शायद खटक गया, जिस वजह से झारखंड की पुलिस द्वारा अमन जी पर एफआईआर दर्ज करवा दिया गया। सबसे पहले तो अमन जी पर एफआईआर दर्ज हुआ, उसके बाद 12 जून की रात, 12 जून की रात 1 बजे अमन जी के हजारीबाग वाले घर पर छापा पड़ता है अमन जी को उठाने के लिए, लेकिन अमन जी शायद वहां से निकल जाते हैं। अमन जी उस दिन पुलिस के हाथ नहीं लगते हैं। फिर उसके बाद अमन जी पटना चले आते हैं और पटना आने के बाद 13 जून को, यानी आज ही रात में 1 बजे, मतलब समझिए कि अभी से कुछ घंटे पहले, यानी 13 जून के रात 1 बजे पटना से झारखंड पुलिस जो है वो अमन जी को गिरफ्तार कर लेती है। अब जब गिरफ्तारी हो जाती है, ये बात manish kashyap को पता चलता है, तो manish kashyap भी एक्शन मोड में आ जाते हैं। manish kashyap अपने फेसबुक पोस्ट पर कुछ ऐसा लिखते हैं जैसा आपको दिख रहा होगा कि आ रहे हैं हम उन तानाशाहियों को सबक सिखाने। मतलब उनका कहने का मतलब है कि झारखंड में जो सरकार है वो एनडीए की नहीं है या बीजेपी की नहीं है कह सकते हैं। तो manish kashyap का कहना है कि जो अमन जी का गिरफ्तारी हुआ है वो कहीं ना कहीं सरकार ने करवाई है। तो आ रहे हैं हम, मतलब manish kashyap जा रहे हैं हजारीबाग और हजारीबाग जा करके अमन जी की रिहाई करवाएंगे। अब पता नहीं manish kashyap वकील हैं या क्या, पता नहीं कैसे रिहाई करवाएंगे, लेकिन जा रहे हैं manish kashyap जी रिहाई करवाने। अमन जी भी कुछ फेसबुक पर पोस्ट किए थे, वो भी आपको दिख रहा होगा कि आप रात को भेजते हैं पुलिस को, डर गए क्या, आपको हम झंडा चौक पे नंगा कर देंगे, इस तरीके का जो है पोस्ट भी वो डाले थे। ये पोस्ट उस दिन की है जब पुलिस का छापा पड़ा था, यानी 12 जून की बात है, ये 12 जून की बात है। उसके बाद 13 जून को गिरफ्तारी हो गई, रात में 1 बजे पटना से गिरफ्तार हुए। उसके बाद manish kashyap एक्शन में आए और आपको दिख रहा होगा कि manish kashyap जो है वो बोल दिए कि मैं हजारीबाग आ रहा हूं, अमन जी को न्याय मिलेगा। अब बड़ा दिलचस्प होगा ये देखना कि क्या सच में अमन जी की रिहाई होती है या नहीं। कुछ लोग comment बॉक्स में ये भी लिखे हैं manish kashyap के फेसबुक पोस्ट पर कि क्या तेजस्वी यादव ने गिरफ्तार करवाया है। तो इसमें क्या कुछ कहना है आप लोग ज़रूर comment बॉक्स में लिखिएगा। और बहुत सारे लोग ये भी बोल रहे हैं कि तुम्हारे जाने से, यानी कि manish kashyap के जाने से और रिहाई नहीं होगा और जेलें हो जाएगा, 2-3 साल और बढ़ ही जाएगा। तो इस तरीके का नेगेटिव कमेंट्स भी manish kashyap के पोस्ट में देखने को मिल रहा है। और भी बहुत सारा जो भी कमेंट आया सब आपको यहाँ पर दिख रहा होगा। ज़रूर आपको जैसी नई अपडेट मिलती है तो मैं आपको अपने वीडियोस में दे दूंगा कितना सही है अमन भाई को गिरफ्तार करना और क्या है पूरा मामला, ये जैसे और भी कुछ पता चलता है वही बताएंगे। और कैसा लगा आपको ये वीडियो ये ज़रूर मुझे comment बॉक्स में लिख कर बताइएगा। जय श्री राम, हर हर महादेव, जय बिहार, जय हिंद।